और आइए अब शुरू करते हैं विशेष बुलेटिन। अफगानिस्तान के हालात पर चर्चा के लिए सभी दलों की बैठक चल रही है। सूत्रों के मुताबिक बैठक में सभी विपक्षी दल एक एक कर सरकार के सामने अपनी बात रख रहे हैं। बैठक में विदेश मंत्री ने काबुल में फंसे लोगों के रेस्क्यू के बारे में जानकारी दी है। सूत्रों के मुताबिक विदेश मंत्री ने कहा, अभी सभी देश अफगानिस्तान पर वेट एंड वॉच पॉलिसी अपना रहे हैं और वही नीति भारत ने भी अभी अपनाई हुई है। दूसरी तरफ गृह मंत्री अमित शाह ने प्रधानमंत्री मोदी से पीएम आवास पर मुलाकात की। सूत्रों के मुताबिक अफगान मुद्दे पर दोनों के बीच बातचीत हुई है। अगली खबर, अफगानिस्तान में पत्रकार सुरक्षित नहीं। काबुल में तुलो न्यूज के पत्रकार जियार खान याद की तालिबानियों ने बेरहमी से पिटाई की है। तुलो न्यूज के मुताबिक उनके रिपोर्टर जियार अफगानिस्तान में गरीबी, बेरोजगारी के मुद्दे पर रिपोर्टिंग कर रहे थे। जियार ने भी बताया कि उन्हें बंदूक की नोक पर कहीं ले जाया गया और उनकी पिटाई की गई। उनका कैमरा, मोबाइल सब छीन लिया गया। जियार ने कहा है कि ये अभिव्यक्ति की आजादी पर हमला है। अभी तक किसी को इस मामले में गिरफ्तार नहीं किया गया है। अगली खबर, देश में कोरोना के मामले फिर से बढ़ने लगे। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के छियालीस हजार से ज्यादा नए केस आए, 600 से ज्यादा लोगों की मौत हुई। सिर्फ इकतीस हजार से ज्यादा केस तो 24 घंटे में केरल से ही सामने आ गए। केरल के हालात इसलिए भी चिंताजनक क्योंकि वहां पॉजिटिविटी रेट 20% के आसपास। राहुल गांधी ने कोरोना की बढ़ती रफ्तार को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला और कहा, अपना ख्याल खुद रखिए, सरकार तो कंपनियां बेचने में व्यस्त है। अगली खबर, कोलकाता एयरपोर्ट से सीआईडी ने रेडियो एक्टिव मेटल कैलिफोर्नियम जब्त किया है। सीआईडी ने 250 ग्राम रेडियो एक्टिव मेटल बरामद किया। इस मामले में दो लोगों को हिरासत में लिया गया, जिनसे अभी पूछताछ चल रही है। जब्त किए गए इस रेडियो एक्टिव मेटल की कीमत 4250 करोड़ रुपए है। जिन दो आरोपियों को पकड़ा है उनके नाम सलेन कर्माकर और असित घोष। ये दोनों हुगली जिले के रहने वाले हैं। जो मेटल जब्त किया गया उसकी एक ग्राम की कीमत होती है 17 करोड़ रुपए। तो फिलहाल इस विशेष बुलेटिन में इतना ही।
ABP News आपको रखे आगे।